नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइस, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं टैग कंपनी की newly launch budget smartwatch जो है tag Verve plus. And guys, इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में आपको 1.69 इंच का मैसिव डिस्प्ले देखने मिलता है। उसी के साथ हेल्थ पैरामीटर्स की अगर मैं बात कर रहा हूँ ना, तो continuous heart rate monitoring, S P O two, blood pressure monitoring and सबसे इंपॉर्टेंट मतलब यहाँ पे बॉडी टेम्परेचर मॉनिटरिंग का सेंसर भी उन्होंने इसके अंदर इंक्लूड किया है। एंड गाइस, ये सारी चीज़ें मिला के ये पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच आपको मिल जाएगी सिर्फ और सिर्फ rupees one thousand nine hundred ninety nine rupees की प्राइस में, जो मेरे हिसाब से बहुत ही अमेजिंग एंड बजट प्राइस है। सो यस, करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, क्योंकि गाइस Tech Unboxing नाम है मेरा एंड गैजेट का अनबॉक्सिंग करना काम है मेरा। सो गाइज, ये है TAGG Verve Plus का बॉक्स पैकेजिंग, जहाँ पे बॉक्स के साइड में यहाँ पे आपको उसके कुछ फीचर्स देखने मिलते हैं, जैसे कि 1.69 इंच का display, real time heart rate monitoring, body temperature monitoring, 16 sports mode, real time S P O two monitoring and पीछे की तरफ भी यहाँ पे ढेर सारे फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशंस उन्होंने मेंशन किए, जिन्हें हम आगे जाके वीडियो में चेकआउट करेंगे। तो जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले वो एक्चुअल स्मार्ट वॉच आपको देखने मिलती है। इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशन बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट ये फील हो रही है एंड बहुत ही प्रीमियम बिल्ड उन्होंने इसमें प्रोवाइड की है। तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। नीचे के कंपार्टमेंट में यहाँ पे आपको देखने मिलता है इसका magnetic charging cable and finally यहाँ पे उन्होंने इसके कुछ quick start guide and user manuals भी प्रोवाइड किए हैं। सो गाइस, सबसे पहले वॉच के ऊपर का जो प्लास्टिक रैप है ना, उसे हम रिमूव करके करते हैं इसे पावर ऑन। एंड जैसे ही यहाँ पे पावर ऑन हो चुका है, टैग की ब्रांडिंग आती है एंड डायरेक्टली ये पावर ऑन हो जाता है। फिर आपको जाना है इसके एप्लीकेशन में जो है टैग प्लस, एंड यहाँ पे बस आपको सर्च करना है एंड आप देख सकते हो यहाँ पे वर्व प्लस आ चुका है। एंड जैसे आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हो, जो स्मार्ट वॉच है वो पेयर हो जाती है। सो गाइस, ये है वो एक्चुअल स्मार्ट वॉच। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बिल्ड क्वालिटी को लेके। तो यहाँ पे आपको कंप्लीटली ब्लैक कलर में ये देखने मिलता है एंड यहाँ पे जो बॉडी है ना वॉच की, वो आपको जिंक एलॉय बॉडी में देखने मिलती है। तो कंप्लीटली मेटालिक बिल्ड है एंड यहाँ पे वॉच के पीछे की तरफ आपको उसके सेंसर, चार्जिंग पॉइंट और एक टेम्परेचर सेंसर भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको एक क्विक एक्सेस टॉगल बटन देखने मिलता है एंड यस, यहाँ पे उन्होंने सिलिकॉन रिप्लेसेबल स्ट्रैप्स भी इसके अंदर प्रोवाइड किए हैं। सो गाइस, यहाँ पे जो वॉच की बिल्ड क्वालिटी है ना, बहुत ही बढ़िया निकल के आती है। एंड फिर हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे उन्होंने 1.69 इंच का मैसिव एलसीडी डिस्प्ले इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जिसकी अगर मैं ब्राइटनेस को लेकर बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे आपको अप टू 500 निट्स की ब्राइटनेस देखने मिलती है। तो प्रैक्टिकली इंडोर लाइटिंग कंडीशंस में भी एंड आउटडोर लाइटिंग कंडीशंस में भी बहुत ही अच्छी तरीके से इसका डिस्प्ले आपको विजिबल हो जाएगा। सो गाइस, यहाँ पे जो डिस्प्ले है ना, बहुत ही मैसिव आपको देखने मिलता है प्राइस रेंज को कंसीडर करते हुए एंड ब्राइटनेस भी बहुत ही अच्छी है। एंड यस, उसी के साथ हम बढ़ते हैं इस वॉच के यूआई की तरफ। सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे आपको होम स्क्रीन देखने मिलता है एंड यस, यहाँ पे आपको प्रेस करके टैप करके रखना है कुछ इस तरीके से। एंड फिर यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट वॉच फेसेस है ना, उन्हें आप डायरेक्टली यहाँ से ही चेंज कर सकते हो। ऊपर से नीचे स्वाइप करते हैं यहाँ पे आपको क्विक एक्सेस सेटिंग्स देखने मिलते हैं, जहाँ पे आप brightness, D N D, find my phone, date, time, Bluetooth connectivity settings का ऑप्शन भी उन्होंने इसमें प्रोवाइड किया है। एंड राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको विजिट देखने मिलते हैं। तो सबसे पहले बॉडी टेम्परेचर फिर यहाँ पे एक्टिविटी का विजिट भी उन्होंने प्रोवाइड किया है, continuous heart rate monitoring, sleep data and उसी के साथ यहाँ पे वेदर फोरकास्ट भी आपको विजिबल हो जाएगा। एंड यस, यहाँ पे नीचे से ऊपर जैसे आप स्वाइप करते हो ना, यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पैनल आपका देखने मिलता है। राइट हैंड साइड में स्वाइप करते ही सबसे पहले आपको स्टेटस देखने मिलता है, जहाँ पे आपने कितने स्टेप्स लिए, कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितने कैलोरीज बर्न किए, वो आपको विजिबल हो जाता है। ट्रेनिंग के ऑप्शन में गाइज यहाँ पे आपको 16 वर्कआउट मोड्स इसके अंदर देखने मिलते हैं एंड यहाँ पे उन्होंने पूल स्विमिंग का भी ऑप्शन इसके अंदर इंक्लूड किया है। सो ये जो वॉच है ना, ये है I P sixty eight water resistance, तो डायरेक्टली आप पानी में इसे अप टू 2 मीटर्स तक सबमर्ज करके रख सकते हो, फिर भी यहाँ पे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एंड गाइज नीचे की तरफ यहाँ पे आपको continuous heart rate monitoring, blood oxygen level, body temperature, blood pressure monitoring भी देखने मिलता है, जिसे हम थोड़ी टाइम में चेकआउट करेंगे। एंड फिर यहाँ पे आपको स्लीप डेटा, वेदर फोरकास्ट भी इसमें विजिबल हो जाता है। फिर यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन, म्यूजिक कंट्रोल का भी मेन्यू उन्होंने इसमें प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे मोर सेटिंग्स में आपको stop watch, timer, flash light, find my phone का ऑप्शन देखने मिलता है। एंड यस गाइज, यहाँ पे नीचे जो एडिशनल सेटिंग्स है ना, उसमें आप डायल मतलब बेसिकली जो वॉच फेसेस है उन्हें चेंज कर सकते हो, ब्राइटनेस इसकी एडजस्ट कर सकते हो, इन्फॉर्मेशन आपको देखने मिलते हैं about the watch, turn off कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो इस स्मार्ट वॉच को। सो गाइस कुछ इस तरीके का यूआई आपको इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में देखने मिलता है। एंड गाइज अभी हम बात करेंगे इस वॉच के हेल्थ ट्रैकिंग के बारे में। तो यहाँ पे उन्होंने 24/7 बॉडी टेम्परेचर मॉनिटरिंग इसमें प्रोवाइड किया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही एक्यूरेटली आपका बॉडी टेम्परेचर ये मॉनिटर करता है। उसी के साथ continuous heart rate monitoring, S P O two monitoring and blood pressure monitoring का भी फैक्टर उन्होंने इसमें इंक्लूड किया है। एंड गाइज सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मतलब यहाँ पे उन्होंने सेंस प्लस टेक्नोलॉजी इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जिसकी हेल्प से अगर आप इसमें हार्ट रेट ट्रैकिंग कर रहे हो ना, तो यहाँ पे आपको ग्रीन कलर की एलईडी लाइट देखने मिलती है। एंड एस पी ओ टू इसमें ट्रैक कर रहे हो ना, तो यहाँ पे आपको रेड कलर की एलईडी लाइट देखने मिलती है। सो गाइस जो हेल्थ पैरामीटर ट्रैकिंग वाला फैक्टर्स है ना, बहुत ही बढ़िया तरीके से इसमें ट्रैक करता है। एंड फिर हम बढ़ते हैं इसके स्पोर्ट्स मोड की तरफ। तो यहाँ पे हमने आउटडोर वॉकिंग भी किया था एंड आप देख सकते हो यहाँ पे एप्लीकेशन में ना डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको विजिबल हो जाती है। प्लस यहाँ पे आपको कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग का चार्ट भी इसमें विजिबल हो जाएगा। एंड उसी के साथ यहाँ पे हम बढ़ते हैं इस स्मार्ट वॉच के एप्लीकेशन के यूआई की तरफ। सो गाइस ये है उसका एप्लीकेशन। सबसे पहले आपको देखने मिलता है आपने कितने स्टेप्स लिए, कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितने कैलोरीज यहाँ पे बर्न किए। फिर यहाँ पे आपको विजिट देखने मिलते हैं हार्ट रेट रिकॉर्ड्स के, sleep record, blood pressure monitoring, blood oxygen level and body temperature. Guys सारे रीडिंग्स यहाँ पे आपको देखने मिलेंगे। एंड स्पोर्ट्स मेन्यू में आप देख सकते हो यहाँ पे हमने आउटडोर वॉकिंग किया था, उसका कंप्लीट डेटा जो है ना यहाँ पे आपको विजिबल हो जाएगा। 1.35 किलोमीटर्स का हमने आउटडोर वॉकिंग किया था, कितने स्टेप्स लिए, कितना पेस था, कितना हार्ट रेट था। एंड यहाँ पे हार्ट रेट का आपको चार्ट भी देखने मिलता है, जिसे आप डायरेक्टली यहाँ से ही इसमें मॉनिटर कर सकते हो। एंड यहाँ पे डिवाइस में आप देख सकते हो वर्व प्लस कनेक्टेड है, यहाँ पे आपको बैटरी लाइफ भी देखने मिलेगी। डायल सेटिंग्स में गाइज यहाँ पे आपको ऑनलाइन वॉच फेसेस इसमें देखने मिलेंगे। एंड यहाँ पे आपको कई सारे डिफरेंट डिफरेंट वॉच फेसेस देखने मिलेंगे, जिन्हें आप डायरेक्टली यहाँ से ही डाउनलोड करके सिंक कर सकते हो। एंड गाइस फिर यहाँ पे उन्होंने कस्टम डायल का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया है, जहाँ से आप कस्टमाइजेबल वॉच फेस भी इसमें सेट कर सकते हो आपके हिसाब से। एंड यहाँ पे heart rate monitoring, continuous heart rate monitoring को टर्न ऑन किया है। बॉडी टेम्परेचर सेटिंग्स में आप इसे टर्न ऑन कर सकते हो।
एंड एवरी टेन मिनट्स में यहाँ पे आपका बॉडी टेम्परेचर ये मेजर करेगा। बॉडी टेम्परेचर वार्निंग भी आप इसमें सेट कर सकते हो। अगर आपको फीवर है तो वॉच से यहाँ पे वार्निंग भी आपको देखने मिलती है। फिर यहाँ पे उन्होंने ब्लड ऑक्सीजन सेटिंग्स भी प्रोवाइड किया जहाँ पे एवरी टेन मिनट्स में आपका S P O two check होगा। फिर कॉल रिमाइंडर्स है जिसे हमने टर्न ऑन किया है। And yes S M S reminder को भी यहाँ पे हमने टर्न ऑन किया है। फिर यहाँ पे आपको ऐप रिमाइंडर्स देखने मिलते हैं। सो यहाँ पे आपको सबसे पहले परमिशन देनी है एंड यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स के नोटिफिकेशंस भी इसमें इनेबल कर सकते हो। एंड नीचे की तरफ यहाँ पे अलार्म्स भी आप डायरेक्टली यहाँ से ही सेट कर सकते हो। Raise hand to active display, raise to wake का भी फंक्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। D N D universal settings में आप देख सकते हो। Shake to take picture, find watch, unit settings, screen on time up to 15 seconds में यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइम इसमें सेट कर सकते हो, जो बहुत ही अच्छी बात है। टाइम सेटिंग्स भी उन्होंने यहाँ पे दिया है, तो यहाँ पे डायरेक्टली 12 आवर्स मैं सेलेक्ट करता हूँ, आप 24 आवर्स भी कर सकते हो आपके कन्वीनियंस के हिसाब से। Firmware update and clear data का भी ऑप्शन आपको देखने मिलता है। सो गाइस काफ़ी बढ़िया तरीके से इस एप्लीकेशन को उन्होंने डिजाइन किया है। एंड गाइस फिर हम बढ़ते हैं इसमें नोटिफिकेशंस की तरफ। तो जी हाँ, इसके अंदर आपको क्विक नोटिफिकेशंस देखने मिलते हैं। तो आप देख सकते हो जैसे मुझे यहाँ पे कॉल रिसीव हो रहा है ना, इमीडिएटली स्मार्ट वॉच पे आ चुका है एंड यहाँ से मैं कॉल को रिजेक्ट कर सकता हूँ। एंड यहाँ पे एसएमएस भी आप देख सकते हो इमीडिएटली स्मार्ट वॉच के ऊपर रिफ्लेक्ट हो जाता है। सो यहाँ पे आपको कोई भी लैग एज सच महसूस नहीं होगा। इन शॉर्ट यहाँ पे आपको क्विक नोटिफिकेशंस देखने मिलते हैं। एंड गाइस फिर हम बढ़ते हैं इसके बैटरी की तरफ। तो यहाँ पे उन्होंने 180 एमएच की बैटरी इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच में इंक्लूड की है। एंड यहाँ पे टिपिकल यूसेज सिनेरियो पे आपको अप टू 10 डेज की बैटरी लाइफ इसमें देखने मिलेगी। सो गाइस ये जो पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच है ना, इसके अंदर आपको हेल्थ ट्रैकिंग के ढेर सारे पैरामीटर्स उन्होंने प्रोवाइड किए। प्लस यहाँ पे आपको 16 स्पोर्ट्स मोड भी देखने मिलते हैं, जो शायद ही आपको कोई Budget SmartWatch इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में ऑफर करेगा। एंड यस, इसकी प्राइसिंग तो आपको ऑलरेडी पता है, rupees one thousand nine hundred ninety nine exclusively यहाँ पे फ्लिपकार्ट पे लॉन्च हो रहा है। सो अगर किसी को इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच को परचेस करना है ना, तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा, वहां पे जाके आप इसे परचेस कर सकते हो। एंड गाइस बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।